हेलो फ्रेंड्स, मैं हेमलता खाती। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Hemlata cooking corner में।
आज मैं गोभी-65 की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। गोभी-65 बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पानी बॉईल होने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें एक स्पून नमक ऐड करेंगे और मैंने एक किलो गोभी को काट लिया है और उसे मैं पानी में ऐड कर दूंगी और दो से तीन मिनट के लिए हम इसे बॉईल होने देंगे। अब गोभी को बॉईल होते हुए तीन मिनट हो चुके हैं और गोभी को मैंने पानी में से निकाल लिया है। अब हम गोभी को मैरिनेट करेंगे। गोभी को मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले हम थ्री स्पून ऑयल लेंगे और उसमें मैं ऐड करूँगी वन स्पून लाल मिर्च पाउडर और इसे हम मिक्स कर लेंगे। इससे गोभी में बहुत अच्छा कलर आएगा। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी दही। मैंने यहाँ पर लगभग चार स्पून दही ले लिया है। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी एक स्पून गरम मसाला, एक छोटी स्पून हल्दी पाउडर, नमक स्वादानुसार, चार स्पून कॉर्नस्टार्च और हरा धनिया, चार स्पून चावल का आटा, एक स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इन सभी इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये थोड़ा ड्राई लगे तो आप इसमें थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर लगभग दो स्पून पानी ऐड कर रही हूँ और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब देखिए मैरिनेशन तैयार है। अब हम इसमें गोभी ऐड कर देंगे और हाथों से गोभी को मैरिनेशन में अच्छे से मिला लेंगे। और अब देखिए मैंने गोभी को मैरिनेट कर लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल गरम होने रख दिया था। अब ये गरम हो चुका है और अब हम इसमें एक एक करके गोभी डालते जाएंगे। पहली बार में हम इसे हल्का ही फ्राई करेंगे और निकाल लेंगे। देखिए मैं इसे अभी निकाल रही हूँ, ये पूरी तरह से फ्राई नहीं हुए हैं। देखिए अब मैं दोबारा से फिर से इन्हें फ्राई करूँगी। इससे गोभी में बहुत अच्छी क्रिस्पीनेस आ जाती है। और अब हम दोनों तरफ से पलटकर अच्छे से इन्हें फ्राई कर लेंगे।
और अब ये फ्राई हो चुके हैं, मैंने इन्हें निकाल लिया है। इसी तरह हम बाकी की बची हुई गोभी को भी फ्राई कर लेंगे। और अब मैं यहाँ पर कुछ कड़ी पत्ते और पाँच से छः हरी मिर्च लेकर उन्हें फ्राई कर रही हूँ। देखिए अब ये फ्राई हो चुकी हैं। चलिए गोभी-65 सर्व कर लेते हैं। बहुत ही crispy gobhi-65 बनकर तैयार हुई है और खाने में ये उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी है। हरी मिर्च और करी पत्तों को जो मैंने फ्राई किया था उससे मैंने इसे गार्निश कर लिया है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।